मधुमक्खी पालन एक ऐसा व्यवसाय है जो किसान भाई को बहुत लाभ पहुंचा सकता है। किसान भाई या फिर बेरोजगार युवक इस व्यवसाय को आसानी के साथ कर सकते हैं। मधुमक्खी पालन करें तो ये एक बहुत कम खर्चीला घरेलू उद्योग है। ये एक ऐसा रोज़गार है जिसे समाज के हर वर्ग के लोग अपनाकर लाभान्वित हो सकते हैं। मधुमक्खी पालन एक ऐसा कृषि व्यवसाय है जिसमें शहद या मोम के लिए मधुमक्खियाँ पाली जाती हैं। मधुमक्खी से शहद और मोम के अलावा गोंद, प्रोपोलिस, रॉयल जेली आदि की प्राप्ति होती है। इसके साथ ही मधुमक्खियों से फूलों में परागकण होने की वजह से फसलों का उत्पादन बढ़ जाता है। इस व्यवसाय का सीधा संबंध खेती-बाड़ी, बागवानी, फलोत्पादन से है। आपको बता दें, शहद उत्पादन के मामले में भारत पांचवें स्थान पर है। मधुमक्खियों की किस्में। भारत में मुख्य रूप से मधुमक्खी की चार प्रजातियां पाई जाती हैं। एपिस डोरसेटा यानी भंवर मधुमक्खी, यह आकार में बड़ी होती है, वह स्वभाव से गुस्सैल होती है। भंवर मधुमक्खी औसतन 20 से 25 किलो तक शहद सालाना देती है। एपिस फ्लोरिया यानी उरम्बी मधुमक्खी, आकार में सबसे छोटी मधुमक्खी उरम्बी होती है। ये अक्सर छत के कोनों में छत्ता बनाती है। इस प्रजाति की मधुमक्खी साल में दो किलो तक शहद दे देती है। एपिस सेरेना इंडिका यानी भारतीय मधुमक्खी, मधुमक्खियों की ये प्रजाति पहाड़ी व मैदानी क्षेत्रों में पाई जाती है। ये खंडर स्थान जैसे पेड़ों व गुफाओं में छत्ते बनाती है। ये साल में तकरीबन छः किलो तक शहद दे देती है। एपिस मेलिफेरा यानी इटालियन मधुमक्खी, आकार व स्वभाव में यह मधुमक्खी भंवर मधुमक्खी की तरह ही होती है, लेकिन इस प्रजाति की रानी मक्खी में अंडे देने की क्षमता बहुत ज़्यादा होती है। ये सबसे अधिक शहद भी देती है। साल में दो खंड के बस्सों से 60 से 80 किलो तक शहद प्राप्त होता है। मधुमक्खी परिवार, एक परिवार में एक रानी, कई हजार कमेरी तथा 100 से 200 नर इसमें होते हैं। रानी मधुमक्खी ये पूर्ण विकसित मादा होती है एवं परिवार की जननी होती है। रानी मधुमक्खी का कार्य अंडे देना है। अच्छे पोषण वातावरण में एक इटालियन जाति की रानी एक दिन में 1500 से 1800 तक अंडे दे देती है तथा देसी मक्खी तकरीबन 700 से लेकर 1000 तक अंडे देती है। इसकी उम्र औसतन दो से तीन वर्ष होती है। कमेरी श्रमिक, यह पूर्ण मादा होती है और मौन गृह के सभी कार्य जैसे अंडों, बच्चों का पालन पोषण करना, फलों तथा पानी के स्रोतों का पता लगाना, पराग एवं रस एकत्रित करना, परिवार तथा छत्तों की देखभाल, शत्रुओं से रक्षा करना इत्यादि। इसकी उम्र लगभग दो से तीन महीने की होती है।
मौन गृह। प्राकृतिक रूप से मधुमक्खी अपना छत्ता पेड़ के खोखले, दीवार के कोनों, पुराने खंडरों आदि में लगाती है, लेकिन इनमें शहद प्राप्ति हेतु इन्हें काट कर निचोड़ा जाता है। परंतु इससे बचने के लिए वैज्ञानिकों ने पूर्ण अध्ययन व विभिन्न शोधों के उपरांत मधुमक्खी पालन हेतु मौन गृह व मधु निष्कासन यंत्र का आविष्कार किया। मौन गृह लकड़ी का एक विशेष प्रकार से बना बक्सा होता है। ये मधुमक्खी पालन में सबसे महत्वपूर्ण उपकरण होता है। मौन गृह का सबसे निचला भाग तलपट कहलाता है। तलपट के ठीक ऊपर वाला भाग शिशु खंड कहलाता है। शिशु खंड में अंडा, लार्वा, प्यूपा पाया जाता है। वे मौन वंश के तीनों सदस्य श्रमिक रानी व नर रहते हैं। मौन गृह के दस भाग में दस फ्रेम होते हैं। श्रमिक मधुमक्खी द्वारा शहद का भंडारण इसी कक्ष में किया जाता है। इसके अलावा मौन गृह में दो ढक्कन होते हैं, आंतरिक व बाहरी ढक्कन। आंतरिक ढक्कन एक पट्टी जैसी आकृति का होता है। व इसके बिल्कुल मध्य में एक छिद्र होता है। जब मधुमक्खियां शिशुखंड में हों तो आंतरिक ढक्कन शिशुखंड पर रखकर फिर बाहरी ढक्कन ढक दिया जाता है। इस ढक्कन के ऊपर एक टिन की चादर लगी रहती है जो वर्षा ऋतु में पानी के अंदर प्रवेश से मौन गृह की रक्षा करती है। मौन गृह को लोहे के एक चौकोर स्टैंड पर स्थापित किया जाता है। स्टैंड के चारों पायों के नीचे पानी से भरी प्यालियां रखी जाती हैं, जिसके फलस्वरूप चींटियां मौन गृह में प्रवेश नहीं कर पाती हैं। मधुमक्खियां फलों का रस लेकर उसे शहद में तब्दील कर देती हैं और अपने छत्तों में उसे एकत्रित करती हैं। इसके बाद उस शहद को मशीन की सहायता से निकाला जाता है। रॉयल जेली का उत्पादन मधुमक्खी के छत्तों में से किया जाता है। ये सबसे उत्तम पौष्टिक पदार्थ माना जाता है। ये मानव शरीर के लिए बेहद फायदेमंद होता है। मोम का उत्पादन। मधुमक्खी पालन के माध्यम से मोम का उत्पादन किया जाता है। ये शुद्ध और प्राकृतिक मोम होती है, जिसका उपयोग कॉस्मेटिक सामग्री तैयार करने और मधुमक्खी पालन के लिए मोमी बेस शीट तैयार करने में भी किया जाता है। शहद खाने के फायदे क्या-क्या हैं? आज के समय में हर कोई फिट रहना चाहता है। ऐसे में वज़न कम करने के लिए हम जिम में तरह-तरह के तरीके अपनाते हैं, लेकिन आप वज़न कम करने के लिए खाली पेट गुनगुने पानी के साथ शहद का सेवन कर सकते हैं। इससे शरीर में जमी अतिरिक्त चर्बी को कम करने में मदद मिलती है। गले की खांसी को दूर करने के लिए भी आप शहद का सेवन कर सकते हैं। इसके एंटीबैक्टीरियल गुण कफ को ख़त्म करने में सहायता कर सकते हैं और आपकी खांसी को भी कम कर सकते हैं। इसे आप सुबह के वक्त गर्म पानी के साथ पी सकते हैं। इससे गले को काफ़ी राहत मिलती है।
बीमारियों से बचने के लिए आपका इम्यून सिस्टम मजबूत होना बेहद ज़रूरी है। इसके लिए हम कई तरह की चीज़ों का सेवन करते हैं, लेकिन शहद का सेवन आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद हो सकता है। दरअसल शहद में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट और एंटीबैक्टीरियल गुण आपको इन्फेक्शन से दूर रखने में मदद कर सकते हैं। इसे आप खाली पेट भी खा सकते हैं। शहद को आप तुलसी के पत्तों के साथ भी खा सकते हैं। ये भी काफ़ी लाभदायक हो सकता है। कील मुहासों की समस्या कई लोगों को बहुत परेशान करती है, खासकर जिन लोगों की स्किन ऑयली होती है उन्हें पिंपल्स की समस्या ज़्यादा होती है। ऐसे में शहद में मौजूद पोषक तत्व आपको मुहासों की दिक्कत से निजात दिला सकते हैं। इसके लिए आप शहद का सेवन भी कर सकते हैं। आमतौर पर कई लोग गले की खराश की समस्या से परेशान रहते हैं। ऐसे में गले की खराश को दूर करने के लिए आप खाली पेट एक चम्मच शहद का सेवन अजवाइन या अदरक के साथ कर सकते हैं। इससे आपके गले की खराश में काफ़ी आराम मिल सकता है।